StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
फ़र्ज़ करिए कि आप सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स पढ़ रहे हैं, UPSC की तैयारी कर रहे हैं या अन्य किसी exam की तैयारी कर रहे हैं, और मॉडर्न इंडिया में आपको स्वामी दयानंद सरस्वती, swami vivekananda या रामकृष्ण परमहंस या इत्यादि अलग सोशियो रिलीजियस रिफॉर्मर्स के बारे में पढ़ना है, और उन सब में आप एक चीज़ कॉमन देखेंगे कि वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ पॉलिटिकली काफ़ी टीका टिप्पणी किया करते थे। लेकिन एज ए स्टूडेंट ये मेरे मन में भी काफ़ी सवाल आते थे, शायद आपके मन में भी आते हों, कि swami vivekananda ब्रिटिशर्स को पॉलिटिकली क्यों चैलेंज नहीं कर रहे थे, वे ज़्यादातर फिलोसॉफिकल और रिलीजियस आइडियम्स या ज्ञान क्यों दे रहे थे। नमस्कार, मैं हूं आशीष, आप देख रहे हैं टाइम कैप्सूल, और विवेकानंद जी के जन्मदिन से अच्छा इस बात को डिस्कस करने का मौका और कोई नहीं। सो, हम देखते हैं that why was he against politics. आज भी रामकृष्ण मिशन के कई लिटरेचर्स ये कहते हैं कि स्वामी जी, और शायद ये कहना ज़रूरी भी नहीं है, हम सब जानते हैं कि स्वामी जी बहुत बड़े त्यागी थे, he was a renouncer, और शायद इसी क्रम में उन्होंने Politics को भी त्यागा और रिनाउंस किया। हम ये चीज़ समझेंगे विवेकानंद जी के कोट्स से, यानी कि उनके डायरेक्ट कोट्स से। फॉर एग्जाम्पल, वो ये कहा करते थे for politics that men are brutes who in the name of politics rob others and fatten themselves by sucking the very lifeblood of the masses. उनके लिए शायद पार्लियामेंट, लॉ, Politics, ये सारी चीज़ एक स्पिरिचुअल एंड को पाने का एक जरिया था। It was a means and end question to him. Ethics में पढ़ने वाले या एथिक्स सिलेबस को पढ़ने वाले विद्यार्थी इस बात को जानते हैं कि क्वेश्चन ऑफ मीन्स और एंड बहुत ज़रूरी है, यानी कि आपकी अंतिम गोल क्या है और उस गोल को पाने के तरीके या अपैरेटस क्या है। स्वामी जी के लिए Politics अंतिम गोल नहीं था, उनके लिए स्पिरिचुअलिटी यानी कि आध्यात्मिकता मेन गोल थी। नाउ स्वामी जी इसीलिए उनके मरणोपरांत यानी कि उनके देह त्याग के बाद ब्रिटिशर्स के लिए एक पॉलिटिकल चैलेंज बनते हैं। जब तक वो जिंदा थे और जब तक वो अपनी आइडियाज़ प्रीच करते रहे, उनकी पॉलिटिकल मूवमेंट्स हमें ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। फॉर एग्जांपल, मैं दो एग्जांपल्स आपको कोट करना चाहूँगा। The formation of Indian National Congress 1885 में हो रही थी। swami vivekananda जी काफ़ी पॉपुलर संत माने जाते थे भारतीय समाज के बीच। और उसमें आप कितने सारे लिटरेचर्स इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में पढ़ते हैं, आप तिलक के स्टेटमेंट्स को जानते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में, या लाला लाजपत राय के स्टेटमेंट्स को जानते हैं कि कैसे वो उन्हें सेफ्टी वॉल्व कह रहे थे, लेकिन हम स्वामी जी के स्टेटमेंट्स नहीं देखते हैं, ना ही सिर्फ ब्रिटिशर्स के खिलाफ, हम इंडियन नेशनलिज्म में भी ज़्यादातर स्वामी जी को उजागर होते हुए नहीं देखते हैं। और फॉर एग्जाम्पल 1892 में भी काउंसिल रिफॉर्म्स हो रहे थे, राइट? uh, उस समय भी uh, स्वामी जी ज़्यादा नहीं कह रहे हैं। इनफैक्ट स्वामी जी का बर्थ 1863 में uh, हो रहा है, ट्वेल्थ जनवरी, और उसके बाद वो काफ़ी कम समय uh, के लिए धरती पर हैं, बट इसी कम समय में उन्होंने अपनी एनर्जीज को कहाँ डाइवर्ट करना है ये चुन लिया था। Politics was not one of them. Now if I take some of your time इस लेक्चर के बीच में, we would like to make a humble appeal to you. If you are preparing for prelims of 2023, अगर आपको लगता है कि आप प्रीलिम्स के लिए तैयार हैं या आपकी तैयारी में थोड़ी सी भी क्षण भर की कमी है, you can trust us to catapult your preparation. यानी कि आपके प्रिपरेशन को अगर तेज़ गति पकड़ानी है, अगर तेज़ गति में ख़त्म करना है, trust our SIP success in prelims program. ये जंप स्टार्ट आपको देगा और साथ ही साथ बहुत ही क्रैश कोर्स के रूप में आपको प्रीलिम्स के लिए तैयार करेगा। Also at a very affordable rates. So if you are looking for one, waste no time, use the code ASHLIVE specially for you, क्योंकि ये SIP के दूसरे बैचेस भी हैं। We are launching a evening batch also for you, for those who have missed the earlier SIP batches. So अगर आपने पहले वाले बैचेस में एनरोल नहीं किया है, enroll in our evening batches starting from 14th of Jan. Now, coming back to the topics. Chicago speech में 1893 में ये सब जानते हैं कि उन्होंने वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स में भाग लिया और वहाँ पर वे भारतीयता की, इंडियननेस की बात कर रहे हैं। जब वो ये कहते हैं कि भारत को अपनी पूरी शक्ति से अपने कंट्रीब्यूशन देने के लिए, यानी कि भारत के पास जो आध्यात्मिकता है, जो स्पिरिचुअलिटी है और एक रिलीजन का गिफ्ट है, वो देने के लिए ब्रिटिशर्स हिंड्रेंस हैं। वो इस स्पीच में कह रहे हैं। उनका मानना ये था और उनका कहना ये था कि जब तक ब्रिटिशर्स भारत की धरती पर मौजूद हैं, भारत पूर्णतः अपनी कंट्रीब्यूशन लोगों को नहीं दे सकता। और भारत को देने के लिए क्या था, swami vivekananda ये कहते हैं कि भारत के पास देने के लिए स्पिरिचुअलिज्म था, यानी आध्यात्मिकता थी, और वेस्ट को ईस्ट देने के लिए, यानी कि पश्चिम सभ्यता को ईस्टर्न सिविलाइजेशंस को देने के लिए भौतिकता थी, यानी कैपिटलिज्म था। So these were the two different view points जो स्वामी जो स्वामी जी कह रहे हैं that what we can offer to the world. Now why was he against politics then? ये सवाल ज़्यादातर स्टूडेंट्स के मन में आता है, आना भी चाहिए कि वो Politics के अगेंस्ट क्यों थे, वो ज़्यादातर आध्यात्मिक चीज़ें या रिलीजियस या रिलीजन के बारे में क्यों बात करते थे। अगेन उनके कोट से हम इस चीज़ को देखेंगे। For example he says that <clears throat> religion is not to be blamed, religion is not at fault at all. For example, he says that no religion ever persecuted men, no religion ever burnt witches. किसी धर्म ने किसी व्यक्ति को नहीं जलाया, किसी औरत को नहीं जलाया धर्म के नाम पर। In fact politics, if as such politics takes the name of religion, whose fault is that? अगर धर्म में राजनीति घुस जाती है तो ये धर्म की गलती नहीं, ये राजनीति की गलती है। और शायद इसी चीज़ को आ, swami vivekananda आ, अपने धर्म और अपने आधुनिकता से दूर रखना चाहते थे। Now he was against casteism, वो जातिवाद के खिलाफ थे, वो सुपरस्टिशन के खिलाफ थे। पॉवर्टी सबसे ज़्यादा उन्हें बंगाल के फेमाइंस या बंगाल में हो रही भुखमरी त्रास देती थी। वे भारतीयों के गलते पिघलते शरीर को देखकर काफ़ी विचलित होते थे। That was the reality that he saw in India. ये किसी से छुपी हुई बात नहीं है। इनफैक्ट UPSC अपने पिछले साल के मेंस में भी मैन मेड फेमाइंस के क्वेश्चन का जिक्र कर चुकी है और आपको उसके आंसर्स लिखने पड़े हैं। वो उसी फेमाइन से या उसी भुखमरी से या बंगाली भद्रलोक को जो रेशियल कनोटेशंस दिए जाते थे, यानी कि कभी-कभार बंगाली जनता को ब्रिटिशर्स एफिमिनेट भी कहते थे, उन्हें उन्हें एक प्रकार से सेक्सिस्ट स्लैंग्स का भी उपयोग किया जाता था बंगाली भद्रलोक और बंगाली मेन के खिलाफ भी। वे इन सब परिस्थितियों के खिलाफ थे, right. In fact he was particularly against the way a generation of Indians, ये बात uh, uh, कहने योग्य है अभी इस वक्त कि almost throughout the presence of Britishers 1740 से अगर मैं कहूँ, ब्रिटिशर्स के राज्य के बीच में around we lost six to ten million of souls to famines and poverty, यानी कि 6 से 10 मिलियन लोग फेमाइन और पॉवर्टी के हत्थे चढ़े। ये swami vivekananda को गवारा नहीं था। Politics उनके लिए कोई महत्वपूर्ण चीज़ नहीं थी जो इन सारे क्वेश्चंस को एंड कर रही थी। साथ ही साथ स्वामी जी की वेस्टर्न थॉट से प्रॉब्लम्स क्या थी, ये समझना थोड़ा सा ट्रिकी है, बट मैं जितना कोशिश कर सकता हूँ सरल बनाने के लिए वो मैं कर रहा हूँ आपके लिए। आप देख रहे हैं स्क्रीन्स पर कार्ल मार्क्स को, रॉबर्ट ओवन को। रॉबर्ट ओवन ब्रिटेन में सोशलिज्म के प्रणेता थे। कार्ल मार्क्स मार्क्सियन थियरी दे रहे हैं, अगेन सोशलिज्म से बढ़ता हुआ चलता आ रहा हुआ एक साइंटिफिक वे ऑफ सोशलिज्म जिसे आप कहते हैं मार्क्सियन थॉट, जर्मनी में दे रहे हैं।
swami vivekananda ये कहते थे कि देखिए, सोशलिज्म या समाजवाद एक आधी रोटी के बराबर है, वो आपका पूरा पेट नहीं भर सकती। भारत में समाजवाद समाज में ही निहित है, यानी कि भारतीय लोग समाजवाद बहुत जन्मों जन्मांतर से प्रैक्टिस करते हैं, यहाँ पर इंडिविजुअलिज्म नहीं है। लेकिन वो ये कहा करते थे कि वेस्ट में यानी कि पश्चिम में इंडिविजुअलिज्म पूरी की पूरी तरीके से है, लोग अपने लिए अपने बारे में ज़्यादातर सोचते हैं और ऊपर से एक ढोंग है समाजवाद का जो अलग-अलग मूवमेंट्स के वजह से आ रहा है, जैसे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन। और अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन आ रही है वेस्ट में तो इसीलिए वहाँ पर आ, समाजवाद भी आ रहा है, because industrialisation ने अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ किया, किसी के पास ज़्यादा पैसा, किसी के पास कम पैसा। लेकिन भारतीय समाज में ऐसा नहीं था। भारतीय समाज समाज के लिए सोचती थी, इसीलिए हम समाजवाद का पाठ वेस्ट से नहीं पढ़ते हैं, ना ही हमें पढ़ना चाहिए। भारतीय समाजवाद भारत के समाज में निहित है। swami vivekananda जी का ये कहना था कि हमें यानी कि भारतीय लोगों को <clears throat> यानी कि भारत के लोगों को ये सोचना चाहिए या ये समझना चाहिए कि वे समाजवाद से बहुत पहले से जुड़े हुए हैं। अब उन्हें इंडिविजुअलिस्टिक या आत्मीय तौर पर, खुद के तौर पर भी, अपने भीतर भी इंडिविजुअलिज्म की भावना जलानी होगी, यानी कि वो इंडिविजुअल तौर पर देश की उन्नति कैसे कर सके। एक philosophical as well as political commentator हैं क्रिस्टोफर इशरवुड, उनका ये कहना था कि स्वामी जी का राष्ट्रवाद यानी कि विवेकानंद जी का राष्ट्रवाद केवल भारत के लिए नहीं बल्कि विश्व के लिए एक राष्ट्रवाद था। वो आ, देना चाहते थे द फिलॉसफी ऑफ अद्वैतिज्म, तत्वम असि, ये अद्वैतिज्म का पार्ट है। अद्वैत यानी कि आत्मन और ब्राह्मण एक है, यानी कि सुप्रीम सोल एक है, और उस सुप्रीम सोल को पहुंचने के लिए या सुप्रीम सोल तक पाने के लिए या जाने के लिए आप कई रास्ते चुन सकते हैं, जिसमें राजयोग भी है, धर्मयोग भी है, कर्मयोग भी है, इत्यादि इत्यादि। और स्वामी जी शायद इन सारे रास्तों को सही मानते थे, until and unless you attain the spiritual high ground, कि आप आध्यात्मिक बने, धार्मिक या राजनीतिक बनना उनके डिक्शनरी में इतना महत्वपूर्ण नहीं था। Now this is where we end the lectures. I hope you liked our presentation on Swamiji. With the end of the lecture, I would also uh, like to make an appeal again. If you are also preparing for NCERT courses, अगर आपको लगता है कि आप NCERT courses uh, लेना चाहते हैं, करना चाहते हैं, we also have a course for that. Use the code ASHLIVE appropriately and you can avail uh, attractive discounts, and that too at around 13 to 1400 rupees. ये uh, शायद अफोर्डेबल और क्वालिटी प्रोग्राम दोनों आपको देता है। साथ ही साथ मैं विवेकानंद जी के कोट्स के साथ आपको छोड़ना चाहूँगा कि किस प्रकार से विवेकानंद जी ने अपने आप को उस ज़माने में भी Politics से ऊपर रखा, दूर या उसमें घुसने की बात नहीं थी, लेकिन Politics से अपने आप को ऊपर रखा। शायद ये विवेकानंद जी की महानता और दूरदर्शिता का भी प्रमाण है। You are watching Time Capsule. I am Ashish. Thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।